Hello Friends, aaj main ye Kanha ji की ड्रेस लेके आई हूँ। देखिए बहुत ही सुंदर सा पोंचो बनाया है ये मैंने। ये मैंने नौ से दस नंबर के कान्हा जी के लिए बनाया है और देखिए बहुत ही सुंदर लगता है। ये डबल कलर में मैंने बनाया है इसको। ये पोंचो जो है वो ऊपर से शुरू होके नीचे पे जा कर के फिनिश होगा। इसमें आप अब यहाँ पे मैंने इसके लिए ये डोरी बनाई है, आप चाहें तो यहाँ पे टिच बटन भी लगा सकते हैं, यहाँ पे इस तरीके से बटन्स भी लगा सकते हैं। आप इसे ऐसे करके बंद कर सकते हैं इसे। तो चलिए देखते हैं कैसे बनेगा ये। बुनाई के इसी तरह के नए नए और खूबसूरत प्रोजेक्ट्स और डिज़ाइन के लिखित पैटर्न के लिए आप हमारी निटिंग वेबसाइट स्वेटर बुनाई डॉट कॉम को चेक करें। इस वेबसाइट में आपको इंग्लिश के साथ साथ हिंदी में भी रिटर्न पैटर्न उपलब्ध होंगे। इस पोंचो को बनाने के लिए मैंने उनतीस फंदे डाले हैं, ट्वेंटी नाइन स्टिचेस हैं ये टोटल। और ये सीधी तरफ है। ये वाला जो पोंचो है वो ऊपर गले से शुरू होके नीचे की तरफ बढ़ेगा। तो ये ट्वेंटी नाइन स्टिचेस हैं। इसको हम आ, सीधी तरफ है ये, तो सीधी तरफ से पहली रो हमारी पूरा उल्टा उल्टा बिनते हुए कंप्लीट करेंगे हम इसको। देखिए इस तरीके से सारे फंदे हमें इसमें उल्टे उल्टे बिनने हैं। अब सेकेंड रो है, दूसरी सिलाई है हमारे उल्टे साइड से, इसको भी हमें पूरा उल्टा उल्टा बिनते हुए कंप्लीट करना है। इस सारे फंदे इस तरीके से उल्टे बिन लेंगे। तीसरी सिलाई है हमारे पैटर्न की, थर्ड रो है, इसे भी पूरा उल्टा उल्टा बिन लेंगे। सारे फंदे इसमें उल्टे बिनने हैं। अब चौथी सिलाई है उल्टे साइड से, फोर्थ रो है हमारी, इसको भी हमें पूरा उल्टा बिनते हुए कंप्लीट करना है। सारे फंदे उल्टे उल्टे बिन लेंगे। ये चार सिलाइयाँ हमने उल्टे उल्टा बिनते हुए कंप्लीट कर ली हैं। अब फिफ्थ रो है, तो पहले के तीन फंदे हमें उल्टे बिनने हैं। तो पहला का फंदा मैं स्लिप करती हूँ तो ये उल्टा स्लिप कर लेंगे और बाकी के दो फंदे भी हम उल्टे बिनेंगे। तो ये तीन फंदे हमारे उल्टे हो गए। धागा पीछे करेंगे और दो फंदे सीधे, एक दो। अब पैटर्न हमारा यहाँ से स्टार्ट करना है हमें, जो कि रिपीट होगा। तो धागा आगे की तरफ करेंगे, यहाँ पर हमारी जाली आएगी और आगे का एक फंदा सीधा बिनेंगे।
फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे और आगे के पांच फंदे हमें सीधे बिनने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। कंप्लीट हो गया है यहाँ पे पैटर्न। फिर से दोहराएंगे अपने पैटर्न को। तो धागा अपनी तरफ करा, जाली आएगी यहाँ पर और एक फंदा सीधा। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, जाली आएगी और पांच फंदे सीधे बिनेंगे आगे के। एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर से दोहराएंगे, धागा अपनी तरफ करा, जाली आएगी और एक फंदा सीधा। फिर से धागा आगे करेंगे, जाली आएगी और पांच फंदे सीधे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब लास्ट के हमारे पास छः फंदे बचे हैं। देखिए इसमें धागा आगे करेंगे, जाली आएगी और एक फंदा हम सीधा बिनेंगे। फिर धागा आगे करेंगे, जाली आएगी और दो फंदे हमें आगे के सीधे बिनने हैं। एक, दो, और लास्ट के ये तीन फंदे उल्टे जाएंगे। तो धागा आगे, एक, दो, ये दो फंदे तो उल्टे हो गए। लास्ट की ये एज स्टिच है इसलिए धागा पीछे करके इसको हम सीधा बिन लेंगे। अब सिक्स रो है, छठी सिलाई है हमारे पैटर्न की। इसमें हमें सारे फंदे उल्टे उल्टे बिनते हुए कंप्लीट करने हैं। सारे फंदे हम इस तरीके से उल्टे बिन लेंगे। ये देखिए ये जाली वाला फंदा है, इसको भी हम ऐसे उल्टा बिनेंगे। अब सातवीं सिलाई है हमारी, सेवेंथ रो है। इसमें देखिए फिर से तीन फंदे आगे के उल्टे जाएंगे। तो एक फंदा हमने स्लिप करा पहला वाला और दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे, एक, दो। इसके बाद धागा पीछे करेंगे और तीन फंदे अब हमारे सीधे बनेंगे, एक, दो, और ये जो जाली से बढ़ा था वो वाला फंदा भी हमारा सीधा हो जाएगा। तो तीन फंदे हमारे ये सीधे हो गए। अब हमारा जो पैटर्न है वो यहाँ से स्टार्ट करना है हमें, जो कि दोहराया जाएगा। तो धागा अपनी तरफ करेंगे, जाली आएगी। देखिए जाली के ऊपर जाली पड़ रही है, तो धागा अपनी तरफ करा, जाली आएगी, एक फंदा सीधा और फिर इस एक फंदे के बाद जाली आएगी। तो धागा आगे करेंगे, जाली आएगी और यहाँ से सात फंदे अब हम सीधे बिनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। कंप्लीट हो गया है यहाँ पे पैटर्न। फिर से दोहराएंगे। देखिए जाली आ गई है तो यहीं से पैटर्न अपना दोहराया जाएगा। धागा आगे करा, जाली आएगी, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, जाली आएगी और सात फंदे आगे के सीधे बिनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। कंप्लीट हो गया है पैटर्न। फिर से दोहराएंगे, धागा अपनी तरफ करा, जाली आएगी, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ करा, जाली आएगी और सात फंदे सीधे बिनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। कंप्लीट हो गया है यहाँ पे पैटर्न। अब लास्ट में हमारे पास यहाँ पे सात फंदे बचेंगे, तो धागा आगे करेंगे, जाली आएगी, एक फंदा हम सीधा बिनेंगे, फिर से धागा आगे करेंगे, जाली आएगी और तीन फंदे आगे के सीधे बिनेंगे। एक, दो, तीन। अब लास्ट के ये जो तीन फंदे हैं, धागा आगे करेंगे और ये दो फंदे तो हम उल्टे बिन लेंगे और लास्ट की क्योंकि ये एज स्टिच है तो इसको हम सीधा कर बिन देंगे। जैसे हमारा यहाँ पे स्टार्टिंग में था डिज़ाइन, वैसे ही हमारा यहाँ पे लास्ट में भी बनेगा। तो ये सेवेंथ रो कंप्लीट हो गई है। अब एट्थ रो है, आठवीं सिलाई है, इसको हम पूरा उल्टा बिनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। सारे फंदे हमने इसमें इस तरीके से उल्टे उल्टे बिनते हुए कंप्लीट करने हैं। देखिए जाली वाला फंदा है, ऐसे बिन दिए इसे। यहाँ पे देखिए हमने आठ रो कंप्लीट कर ली है अपनी। अब इसी तरीके से हमें आगे जालियाँ डालनी है। ये देखिए दो जालियाँ हम डाल चुके हैं इसमें, टोटल हमें इसमें दस जालियाँ डालनी हैं। तो ये दो जालियाँ डल चुकी हैं। अब आठ जालियाँ हम इसी तरीके से डालेंगे जैसे अभी तक डाल रहे थे। ये जो एक फंदा आपको दिख रहा है इसके दोनों तरफ हमें हमारी जालियाँ पड़ेंगी और हमारे फंदे बढ़ते जाएंगे। तो एक सिलाई में हमारे यहाँ पर एक फंदे में दो जालियाँ पड़ के दो फंदे बढ़ रहे, तो दो, दो चार, दो छः और दो आठ, ये आठ फंदे एक सिलाई में बढ़ जाएंगे हमारे। तो इसी तरीके से जब आप आगे बनाते जाएंगे, दस जालियाँ अपनी कंप्लीट कर लेंगे तो हमारे पास एक सौ नौ फंदे हो गए हैं। तो ये कंप्लीट करके दिखाती हूँ मैं आपको। ये मैंने कंप्लीट कर लिया है। ये देखिए आप ये धा ये जाली गिनेंगे तो ये टोटल दस जालियाँ हैं। देखिए one two three four five six seven eight nine और ये टेन। हमने यहाँ पे टोटल दस जालियाँ बना ली हैं। अब मेरे पास जो टोटल फंदे हैं वो एक सौ नौ फंदे हैं और रॉन्ग साइड से मैंने एक फंदा इसमें और बढ़ाया है अपने डिज़ाइन को एडजस्ट करने के लिए। तो टोटल जो ये फंदे हैं अब ये एक सौ दस हो गए हैं। तो एक सौ दस में अब हम डिज़ाइन का पार्ट अपना स्टार्ट करेंगे। एक फंदा स्लिप करा, उसके बाद इन दो फंदों को एक साथ उल्टा बिनेंगे।
फिर दूसरी बार भी इन दो फंदों को एक साथ लेके उल्टा बिनेंगे और तीसरी बार भी इन दो फंदों को एक साथ लेके उल्टा बिनेंगे। फिर धागा आगे ही रहेगा, जाली डालनी है हमें, धागा आगे ही रहेगा और एक फंदा सीधा बिनेंगे। तो हमें छः जालियाँ डालनी हैं इसी तरीके से। एक जाली डल गई, फिर धागा आगे करेंगे, एक फंदा सीधा, ये दूसरी जाली थी, धागा आगे करा, एक फंदा सीधा, तीसरी जाली थी, धागा आगे करेंगे, एक फंदा सीधा, चौथी जाली थी, धागा आगे करेंगे, एक फंदा सीधा, पांचवी जाली, एक धागा आगे करा, एक फंदा सीधा। ये छः जालियाँ हमने डाल दी। अब जो पैटर्न है जो कि हमें रिपीट करना है, दोहराना है, वो यहाँ से शुरू होएगा। तो देखिए धागा आगे करेंगे और ये दो फंदे एक साथ उल्टे बिनेंगे। तो दो फंदों का हमें एक करना है छः बार, तो एक बार हमने कर लिया है। फिर दो फंदों का एक करेंगे उल्टा बिनते हुए, दो, फिर से दो फंदों का एक करा, तीसरी बार हो गया, फिर दो फंदों का एक करा, चौथी बार हो गया, फिर दो फंदों का एक करेंगे पांचवी बार, और फिर दो फंदों का एक करेंगे छठी बार। छः बार हमने दो फंदों का एक करते हुए उल्टे बिना है। अब यहाँ पर हमारी छः जालियाँ पड़ेंगी, तो धागा आगे ही रहेगा और एक फंदा सीधा बिनेंगे। फिर से धागा आगे करेंगे, एक फंदा सीधा, दो जाली पड़ गई, फिर तीसरी जाली डालेंगे, फिर चौथी जाली डालेंगे, पांचवी जाली डालेंगे और ये छठी जाली डालेंगे। ये कंप्लीट हो गया है पैटर्न। अब फिर से अपने पैटर्न को दोहराएंगे। तो धागा आगे करेंगे और दो फंदों का एक करेंगे, ये एक बार, फिर से दो फंदों का एक साथ उल्टा बिनेंगे दो बार, फिर तीन, फिर दो फंदों का एक करा चार, फिर से दो फंदों का एक करा पाँच, फिर से दो फंदों का एक करा छः। ये छः बार हमने दो फंदों का एक करते हुए उल्टा बिन लिया। अब फिर छः जालियाँ पड़ेंगी, तो धागा आगे ही रहेगा और एक फंदा सीधा, ये एक जाली डाली हमने, फिर धागा आगे करेंगे, एक फंदा सीधा, ये दूसरी जाली डल गई, फिर धागा आगे करेंगे, एक फंदा सीधा, तीसरी जाली डली, फिर धागा आगे करा, एक फंदा सीधा, चौथी जाली डली, धागा आगे, एक फंदा सीधा, पांचवी जाली डली, फिर धागा आगे, एक फंदा सीधा, छठी जाली डली, ये जाली हमारी डल गई यहाँ पर। अब फिर से अपने पैटर्न को दोहराएंगे, धागा आगे, दो फंदों को एक साथ उल्टा बिना, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः।
छः। ये छः बार हमने दो फंदों को एक साथ करके उल्टा बिना है। अब छः जालियाँ डलेंगी, धागा आगे ही रहेगा, एक फंदा सीधा, एक जाली डली, फिर दूसरी जाली, तीसरी जाली, फिर चौथी जाली, फिर पांचवी जाली और फिर छठी जाली। कंप्लीट हो गया है पैटर्न। फिर से दोहराएंगे तो धागा आगे, इन दो फंदों को एक साथ उल्टा बिनेंगे, ये एक बार हो गया, फिर दूसरी बार भी ऐसे ही, फिर तीसरी बार, चौथी बार, पांचवी बार और छठी बार। तो छः बार हमने दो दो फंदों को एक साथ उल्टा बिना है। फिर छः जालियाँ डलेंगी तो धागा आगे, एक फंदा सीधा, एक जाली डल गई, फिर से दूसरी जाली डाली, फिर तीसरी जाली डालेंगे, फिर चौथी, पांचवी और ये छठी। छः जालियाँ डल गई। पैटर्न हमारा कंप्लीट हो गया है। फिर से दोहराएंगे, धागा आगे, इन दो फंदों को एक साथ उल्टा बिनेंगे, फिर से इन दो फंदों को एक साथ उल्टा बिनेंगे, दो बार हो गया, फिर तीन बार, चार, पाँच और ये छः। छः बार दो दो फंदों को एक साथ उल्टा बिना है हमने। फिर अब छः जालियाँ डलेंगी तो धागा आगे ही है, एक फंदा सीधा, एक जाली डली, फिर दूसरी जाली, फिर तीसरी जाली, फिर चौथी जाली, फिर पांचवी जाली और फिर धागा आगे करेंगे, एक फंदा सीधा, ये छठी जाली डल गई। कंप्लीट हो गया है पैटर्न। लास्ट में देखिए आपके पास ये सात फंदे बचे हैं, तो धागा आगे, यहाँ पे शुरुआत में भी हमने तीन बार दो दो फंदों का एक करा था और लास्ट में भी हम तीन बार दो दो फंदों का एक करेंगे। तो धागा आगे और इन दो फंदों को एक साथ उल्टा बिनेंगे एक बार, फिर से इन दोनों फंदों को एक साथ उल्टा बिनेंगे दो बार, फिर से इन दो फंदों को एक साथ उल्टा बिनेंगे तीन बार। तीन बार हमने दो दो फंदों को एक साथ बिना है। अब लास्ट का एक फंदा बचा है, धागा पीछे और ये इसको सीधा बिन लेंगे। तो डिज़ाइन की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है हमारी। अब सेकंड रो है, रॉन्ग साइड है, उल्टा साइड है हमारा, इसको हम पूरा उल्टा उल्टा बिन लेंगे। देखिए इस तरीके से इस इसमें सारे फंदे हमें उल्टे बिनने हैं। ये देखिए जाली का फंदा है, इसे इस तरीके से उल्टा बिनेंगे।
अब इस पूरी रो को हम ये जाली वाले फंदे को भी ऐसे उल्टा बिनते हुए इसमें सारे फंदों को उल्टा उल्टा बिन लेंगे। सेकेंड रो मैंने पूरी उल्टा बिनते हुए कंप्लीट कर ली है। लास्ट का एक फंदा सीधा बिना है क्योंकि थर्ड रो भी हमें पूरा उल्टा बिनना है। अब ये थर्ड रो है डिज़ाइन की, तीसरी सिलाई है सीधी तरफ से, इसको भी हमें सारा उल्टा उल्टा बिनते हुए कंप्लीट कर लेना है। लास्ट का फंदा एक सीधा बिनेंगे, बाकी के सारे फंदे हमें उल्टे बिनने हैं। तो ये पूरा उल्टा उल्टा बिनते हुए कंप्लीट कर लेते हैं। अब ये डिज़ाइन की फोर्थ रो है, चौथी सिलाई है हमारे डिज़ाइन की उल्टे साइड से, इसे भी हमें पूरा उल्टा बिनना है, लेकिन यहाँ पर हम अपना कलर चेंज करेंगे, दूसरा कलर अटैच करेंगे यहाँ पे। तो इस तरीके से दूसरा कलर लगाएंगे और इस सारे फंदों को उल्टा उल्टा बिनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। देखिए इस तरीके से सारे फंदे ये उल्टे उल्टे बिन लेंगे। ये हमारे चार रो का डिज़ाइन था, तो ये चार सिलाइयाँ हमारी कंप्लीट हो गई हैं। अब इसी तरीके से हमें चार बार डिज़ाइन डालना है, तो एक बार तो हम ये डाल चुके हैं। अब ये यही चार सिलाइयाँ हमें दोबारा से रिपीट करके दूसरी बार अलग कलर से हम डिज़ाइन डालेंगे, फिर तीसरी बार हम इसी कलर से डिज़ाइन डालेंगे और चौथी बार हम फिर अपने सेकंड कलर से डिज़ाइन डाल के सारे फंदों को बाइंड ऑफ कर लेंगे। तो इतना कंप्लीट करके दिखाती हूँ मैं आपको। अब आपको तीन बार इसमें और डिज़ाइन डालना है। ये देखिए मैंने ये चार बार डिज़ाइन बना दिया है। एक डिज़ाइन हमारा यहाँ पे बना है, दूसरा हमने दूसरे कलर से बनाया है, फिर तीसरा हमने फिर फर्स्ट कलर से बनाया है अपने, और ये चौथा है फिर से हमने दूसरे कलर से डिज़ाइन बनाया है। तो ये चार बार डिज़ाइन बन गया है। अब ये हमारी रॉन्ग साइड है, रॉन्ग साइड में हमें सारे फंदे घटा लेने हैं। तो देखिए उल्टा बिनते हुए ही हम सारे फंदों को घटा लेंगे। ये एक फंदा स्लिप करा, एक फंदा उल्टा बिना और फिर पीछे वाले फंदे को आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे निकाल देंगे। फिर एक फंदा उल्टा बिनेंगे और पीछे वाले फंदे को आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे निकाल देंगे। फिर से एक फंदा उल्टा बिना और पीछे वाले फंदे को आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे निकालेंगे। फिर एक फंदा आगे का उल्टा बिनेंगे और पीछे वाले फंदे को आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे निकाल लेंगे। देखिए बहुत टाइट आपको नहीं घटाना है, थोड़ा सा लूज ही घटाइएगा नॉर्मल। और इसी तरीके से हम सारे फंदों को घटा लेंगे और लास्ट में अपने फंदे को सिक्योर कर लेंगे। ये मैंने घटा के और सिक्योर कर लिया है। अब देखिए जो ये आपके थ्रेड हैं इन्हें हम सिलाई, सुई या फिर क्रोशिए की मदद से इस तरीके से इन फंदों के अंदर कर लेंगे।
ये हमारी ड्रेस कंप्लीट हो गई है। ये देखिए, आप चाहें तो यहाँ पर बटन्स भी लगा सकते हैं, टिच बटन ऐसे करके लगा लीजिएगा, या फिर आप डोरी भी बना सकते हैं। मैंने इसमें डोरी बनाई है। डोरी बनाने के बाद आप इस तरीके से इसे डोरी को इसमें अटैच कर सकते हैं। देखिए जालियां हैं, इस तरीके से आप इसमें डोरी डाल लीजिएगा हर जाली में ऐसे करके। डोरी अपने आप लेंथ के हिसाब से बना लीजिएगा, जितनी भी आपको लंबी डोरी चाहिए। ये देखिए इस तरीके से हमने डोरी डाल ली है इसमें। अब ये पोंचो है क्योंकि, तो इसको आप इस तरीके से कान्हा जी के ऐसे पहना के और ऐसे करके डोरी भी डाल सकते हैं ऐसे। इस स्टाइल में भी अच्छा लगता है और आप चाहें तो इसको बटन्स वगैरह भी लगा सकते हैं। Thank you.